आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी माथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायलोजी डाउट्स का सफाया बस अपने क्वेशन की फोटो कीचो उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ तो इस कोशिचिन में वो हम से एर पूछा गया है कि किस एर में इन्होंने सेल थेओरी प्रपोस करी थी तो सबसे पहले हम जो है वो देख लेता है कि सेल थेओरी में जो इन्होंने दी थी उसमें क्या-क्या था यानि कि Shleden and Swan ने जो cell theory दी थी तो उसके हम कुछ main points यहाँ पे देख लेते हैं जो पहला point है वो हमारा है कि जो living cells है जो हमारी living cells है वो more than मतलब कि one और more than one cell से बनी हुई है ठीक है इसके बाद जो major point था इसमें यह था कि जो हमारी cell है cell is the basic unit of life ठीक है इसके बाद जो इसमें main था कि जो smallest functional unit है living की यानि की smallest functional unit of living is cell ठीक है यह main major point थे इस theory के इसको और modernize किया जब modern cell theory आई उसके बारे में भी हम जान लेते हैं इनके बाद modern cell theory आई जो दी थी रडॉल्फ वर्चो ने ठीक है इसमें क्या था इन्होंने बोला कि जो हमारी cells हैं वो कहां से आती हैं cells come from pre existing cells ठीक है तो इस question में हमसे basically year पूछा जा रहा है तो अभी जो हमारी cell theory accepted है वो modern cell theory accepted है और जब इन्होंने श्लेटन इन श्वान ने जब cell theory दी थी तो वो दी थी late 1830s में यानि कि इस option में option no.2 जो है वो most appropriate है option no.2 1838 to 39 Classics to 12 से लेके need IIT जेही means और advanced के level तास million से जादा स्टुडेंट्स का भर हो सा आज ही डाउनलूट के ले डाउटने टाप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आट 400 400 चार्स अपर